आज उसी भोजन संकल्प पर 35 साल के बाद हमें विचार करने के आवसकता क्यों पढ़ रही है उन्होंने कोई संकल्प लिया उस संकल्प को लेकर के पार्टी का गठन हुआ गठन होकर के पार्टी संक्ता तक भी पहुँची चार बार सरकार भी बनी फिर आज क्या हुआ पहती साल बाद कि देश के भोजनों को फिर एक बार भोजन संकल्प पता के नाम पर जो है आज सेमिनार करने की जोड़त पर आज देश की सिदी बड़ी अजीव है और इस अजीब सिदी का सबसे बड़ा तारण ये है देश बुक पर वाटस अप पर जितने लोग दुवे हैं हम रोज देखते हैं पढ़ते हैं कि हम मोती के भक्तों को मोती भक्त कह कह करके गालिया देते हैं लेकिन सच्चा ही है दोस्तो हम भी किसी ने किसी के भक्त बने विये हैं हम भी उसी तरीके से उस भक्ति को लिप्त रह करके आखों के सामने होने वाली कुरीतियों पर ध्यान नहीं दे रहे हैं, जिसकी वज़े से आज हमें यहां बैट करके इस विशे के उपर चुनोती और समाधान को ले करके बात करनी पूरी है। अब सवाल आज यह है कि ऐसी सिद्धी बन क्यों रही है। बैई यह जो विशे है आदि यह इसलिए आया ना कि 1924 की बन्योंई पार्टी हमारी सत्ता तक केंदर की सत्ता तक नहीं पहुंच भाई, कहीं न कहीं तो कारण हैं, उन कारणों को तो हमें तलास करना चाहिए, अगर हम एक तरह आप यहां पर बैठ करके यह कहें कि समर्थ अब लोग एक तरह बैठ जाएं और आलोचे के एक तरह बैठ जाएं, तो दोस्तों कोई जरूर ही निये कि समर्थ तो कोई संक्या कम रहे, या आलोच को की संक्या कम रहे, बराबर बराबर भी हो सकती, कम जादे भी ह सकती है लेकिन दोनों ही तर बैटने वाले लोगों को ये विचार करने की जोरत है आज कि आज ऐसी स्किती क्यों बनी कि जिन लोगों ने अपना पूरे जीवन का संगस इस बहुजन मुवमेंट और इस पार्टी के लिए खतम किया आज उन्हें आलोचना करने के लिए बात यह HORNA पड़ा जिस दिन आजगा जिस दिन आज बस पा का समर्थखं जिस दिन इस बात की दिल से विवेच ना करना सुरू कर देगा उसी दिन इस समस्चा का समाधान हो जाएगा चुकि आज हम ऐसे दोराएं पर खड़े विये हैं कि 35 साल पहले जिस पार्टी का गठम हुआता आज तक भी हम केट्व की सरकार तक नहीं पहुच पाई अगर हम आज ही कोई नई पार्टी बनाते हैं हमारे बहुत सारे लोग उन्हों नई पार्टी बनाई हुई है अगर आज हम नई पार्टी बनाते हैं तो कोई जरूरी नहीं की 100 साल तक भी हम सर्था तक पहुच जाए चुकि फिर हमें जिडियों से सुरू करना पड़ेगा तो ऐसा करने की बजाए क्यों नई हम उस बुराई को दूर करने की कोसिस करें कि आज जैसे विशे पर हमें विवेच ना करने की और आपस में डिसकस करने की जोड़ती ना पड़े अगर हम कई भूले हुए हैं अगर हम कई भटके हुए हैं तो हम उन कुरीतियों को दूर करने की कोशिस करें अगर आलोचना संगटन सामाजिक हो या संगटन राजनितिक हो अगर आलोचना सकरात में तिसामे की गई है और उस आलोचना से संगटन का भला हो सकता है और संक्टन के भला होने के साथ साथ समाज का भी भला हो सकता है तो विरोधी और समर्थक लोगों को सालिंता के साथ एक दिन बैट करके विचार करना चाहिए कि आखिर गलती कहां पर हो रही है, कहीं तो गलती हो रही है आज एकर हम दिल्ली की बात करें मैं दिल्ली से दो बार मेले का चुनाव लड़ चुका हूँ और किसी दूसरी पार्टी से नहीं लड़ा अपनी पार्टी से लड़ा बसपा से लड़ा लेकिन हालाग कितने बुरे हैं इन चीजों का एसास उन नहीं बच्चों को नहीं है जिन्होंने बहुचन समाज पार्टी के सिलित को देखा नहीं है आज हालात यह है कि दिल्ली के अंदर किसी भी विधान समाब है एक जार से जादा वोट नहीं पड़ते चंद विधान समाबों को छोड़ करके क्यों हुई हमारी स्टिती ऐसी जहां पर हमारी तादा जाज पचास जार चालिस जार की संक्या में है तो क्या हम पिचासी परसेंट भोज़र होने का जो दार नाटक कर रहे है क्या यह सही है यह सही नहीं है अगर हम इसी स्टिती से चलते रहे तो दोस्तों कभी भी भला नहीं हो सकता हमें उन गल्तियों की विवेच ना करनी चाहिए हमें गल्तियों की सीख लेनी चाहिए कि आखिर गल्ती हो कहा रही है कहीं तो हो रही है कोई ना कोई तो गल्ती कर रहा है और आज जो कहीं भी से डिकल कर गया है डोक्टर उस पेंदर ने बहुत पच्छी बात कही कि जो लोग किसी भी संगटन का नेतरत्व करते हैं अगर संगटन का नेतरत्व करने वाले लोगों के दिलों में अपने और अपने परिवारों के लिए महल बनाने के सपने अगर हैं ऐसे संगठान करता लोग कभी भी सेही नित्रतों नहीं कर पाएंगे ये एक चीज निकल कर गया ही देखिए अब ये समाबन की हो रहा है सभा तो जो दिन बर का डिसकसन है उससे कुछ पाइंट और कुछ बिंदू हमें सीखने चाहिए कि आज हम पूरे दिन अगर हमने विवेचना की है तो इसका सार क्या है और अगर ऐसा हो रहा है अगर आज ऐसा हो रहा है तो इसके लिए जिम्मेदार कौन है अगर हम अंदभक्ति में ही एक दूसरे को गाली देते रहेंगे समर्थक और आलो चक एक दूसरे को गाली देते र पाएगे जिस दफ्तर में बैठ करके आप बात कर रहे हैं यहां पर कंपरडिशन के दफ्तर को चलते विए 20 साल से जादा होगे इस देश का कोई परधानमक्ष्री रास्पती ऐसा नहीं है जिन के पास जाकर के हम दलित मुतों को लेकर के हमने मिटिंगे नहीं की लेकिन मेरे एक साथी ने भी थोड़ देर पहले कहा था कि 300 संगटन RSS वालों ने बना रखे हैं और वो आपस में बेसक लड़ते रहें लेकिन जब जगड़ा तलित मुतों को लेकर के अंबेर्दरवाद को लेकर के होता है और जब कहीं चुनाव होता है वोट देने की बात होती ह तो 300-300 संगटन एक जिगह हो जाते हैं इसा है क्यों है इसा चुकर इन 300 संगटनों के लोगों को बठा करके RSS की लोग आपस में बात करते हैं उनके जगड़ो को निपटाते हैं और अगर कोई समस्चा है उसका समाधान ढूनते हैं क्या हमारे यह यहाँ ऐसा नहीं हो रहा हमारी एक राजवितिक पार्टी है और उस राजवितिक पार्टी में कभी भी कोई प्रोग्राम होता है और बेंग जी को नोता देने के लिए जाते हैं तो बेंग जी बिल्कुल किलिए मना कर देती हैं कि मैं इस प्रोग्राम में नहीं होगी जब तक प्रोग्रामों में नहीं आएगी हमारी नेता, जब तक हमारी बात नहीं सुनेगी, जब तक समध्याओं के समधान नहीं होंगे, जब तक आवे बढ़ करके समरस्ता का माहूर बनना बड़ा मुस्किल है ये छोटी-छोटी चीजे हैं जिसकी वज़े से हम पिछड़ते जा रहे हैं आज हालात यह है कि नई चीजे जो पैता करने की कोसिस की गई है और जो आज कहा जा रहा है कि हमें सत्ता नहीं बल्कि एक ऐसे संगटन की जोरत है जो सत्ता को गुलाम बना सके अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंड़ी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूटें ताकि सभी लेटिस्ट खबरे पहुंच सकें आप पे सबसे पहले